तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि प्रत्यास्थता क्या होती है और प्रत्यास्थता के आधार पर वस्तुओं को कितने भागों में विभाजित किया गया है या कहो बांटा गया है, वर्गित किया, कृत किया गया है, तोड़ा गया है, आप जो चाहें वो बोल सकते हैं। तो बच्चा, प्रत्यास्थता के आधार पर वस्तुओं को तीन भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक, पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएँ। उसके बाद में नंबर दो, सुघट्य वस्तुएँ, या फिर हम सुघट्य को ही हम लोग कहते हैं प्लास्टिक वस्तुएँ। और इसके बाद अगर हम बात करें नंबर तीन की, तो नंबर तीन को बच्चा मेरा कहते हैं हम लोग दृढ़ वस्तुएँ। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि प्रत्यास्थता क्या होती है। तो देखिए बच्चा, प्रत्यास्थता से पहले हमें यह जानना चाहिए, क्योंकि हम लोग अभी विरूपक बल की बात करेंगे, तो विरूपक बल क्या होता है। तो देखो, जैसा कि तुमने देखा होगा क्या कि उसका रूप बड़ा सुंदर है, रूप के आगे का लगा दो तो कुरूप बन जाएगा, यानी कि रूप का बन गया कुरूप। तो यहां पर होता क्या है, ऐसे ही रूपित, रूपित मतलब जो रोपा गया हो, मतलब किसी पर लगा हो, लेकिन अगर वाह फिट कर दें विरूपित, यानी कि अब उसके आकार में क्या हो गया, चेंज हो गया। क्या बच्चा हो गया, चेंज हो गया। तो जैसे कि थोड़ी देर के लिए सोचो कि अपने पास एक स्प्रिंग है, क्या है बच्चा, एक स्प्रिंग है, और स्प्रिंग पर हमने क्या किया, बहुत थोड़ा सा फोर्स अप्लाई किया और स्प्रिंग को छोड़ दिया। तो आप देखेंगे कि स्प्रिंग की जो पहले अवस्था थी, स्प्रिंग उसी अवस्था में वापस हो जाएगी। तो ऐसा किस कारण हुआ, ऐसा जो है प्रत्यास्थता के अंतर्गत हुआ। बट यहां जो फोर्स लगा जिसके कारण स्प्रिंग में चेंज हुआ, यानी कि जब चेंज हुआ तो स्प्रिंग के आकार में क्या हुआ, परिवर्तन हुआ। तो ये जो स्प्रिंग पर बल लगा, इस बल को हम लोग बच्चा क्या कहेंगे, विरूपक बल कहेंगे। क्या कहेंगे, विरूपक बल। अर्थात हम ये कह सकते हैं क्या कि किसी वस्तु पर अगर बाह्य बल लगाया जाए तो वस्तु के आकार में क्या हो जाता है, कुछ परिवर्तन हो जाता है या उसकी स्थिति बदल जाती है। और जिस बल के कारण ये बदलती है मेरा बच्चा, उसे ही हम क्या कहते हैं, विरूपक बल। समझने के लिए जैसे हमारी ये उंगली ऐसी है, ठीक है, इसको हमने ऐसे कर दिया, देखो छोड़े फिर वैसे हो गई, तो यहां पर ये कौन सा बल लगा, विरूपक बल। क्या लगा मेरा बच्चा, विरूपक बल। तो अब देखते हैं कि प्रत्यास्थता क्या होती है। तो देखिए, प्रत्यास्थता किसी वस्तु के पदार्थ का वह गुण होता है। प्रत्यास्थता हमने क्या कहा, किसी वस्तु के पदार्थ का वह गुण होता है जिस पर कौन सा बल अभी हमने कहा था, विरूपक बल, जिस पर विरूपक बल लगाने से क्या होता है, उस वस्तु की स्थिति या फिर आकार में क्या हो जाता है मेरा बच्चा, चेंज हो जाता है, मतलब परिवर्तन हो जाता है। और जैसे ही वस्तु पर से या वस्तु से कौन सा विरूपक बल को हम लोग हटा लेते हैं, वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था या पहले वाली अवस्था को क्या करती है, प्राप्त कर लेती है। इसे ही हम लोग क्या कहते हैं बच्चा, उस वस्तु की प्रत्यास्थता कहते हैं। क्या कहते हैं, वस्तु की प्रत्यास्थता कहते हैं। तो एक बार पुनः देखते हैं क्या कि प्रत्यास्थता किसी वस्तु के पदार्थ का वह गुण है जिस पर विरूपक बल लगाने से वस्तु की आकार या स्थिति में हमने क्या कहा, परिवर्तन होता है, परंतु जैसे ही विरूपक बल हटा लिया जाता है वस्तु अपनी प्रारंभिक या कहो पहले या कहो पूर्व अवस्था को क्या करती है, प्राप्त कर लेती है या प्राप्त करने का प्रयास करती है, प्रयत्न करती है, आप कुछ भी कह सकते हैं। इसे ही हम लोग बच्चा क्या कहते हैं, प्रत्यास्थता कहते हैं। जैसे कि उंगली आप देख रहे हैं, इस पर हमने बल लगाया तो ये बैक में क्या हो गई, मुड़ गई, लेकिन जैसे छोड़ा ये फिर वैसे हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं प्रत्यास्थता का ये काम कर रही है, ठीक है। बाकी ये ढंग का एग्जाम्पल नहीं है अगर देखा जाए तो। ये हमारा था बच्चा प्रत्यास्थता। अब हमने कहा कि प्रत्यास्थता के आधार पर वस्तुओं को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है या बांटा गया है। तो उसका जो पहला भाग है उसमें आती है पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएँ। क्या आता है, पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएँ। तो देखिए ये पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएँ क्या होती हैं, तो ऐसी वस्तुएँ जिन पर बाह्य बल यानी कि विरूपक बल, सीधे कहो विरूपक बल लगाने से वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था में लौटने का प्रयास करती हैं या लौट आती हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं, पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएँ। लेकिन मेरा बच्चा ध्यान रखना, दुनिया में ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जो पूर्णतया प्रत्यास्थ हो, जो पूर्णतया प्रत्यास्थ हो। लेकिन प्रयोगों के आधार पर हम लोग क्वार्टज जो है, क्वार्टज को अप्रॉक्स यानी कि लगभग क्या मानते हैं, लगभग उसे पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तु मान लेते हैं, ठीक है। और बाकी अगर अन्य एग्जाम्पलों को हम लोग देखें दैनिक जीवन में, तो जैसे कि स्प्रिंग है, अगर स्प्रिंग पर आप बहुत कम बल लगाएँगे, विरूपक बल, भाई बहुत ज्यादा लगा दोगे तो क्या होगा, वो तो कभी अपनी अवस्था में वापस नहीं लौट के आएगी। लेकिन अगर प्रत्यास्था की सीमा में लगाओगे तो स्प्रिंग लौट के आ जाएगी। या फिर हम लोग रबड़ ले लें, ठीक है, रबड़ से कोई वस्तु बनी तो उसको आप खींचिए और छोड़िए तो क्या होगा, वो अपनी पहले की अवस्था में वापस आ जाएगी। लेकिन अगर हद से ज्यादा रबड़ पर लगाओगे तो क्या होगा, या सीधी सी बात है वो या तो ब्रेक हो जाएगी या उसका थोड़ा सा साइज क्या होगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा, मीन्स बढ़ जाएगा।
सिमिलरली अगर हम स्प्रिंग में देखें तो यही दशा तो स्प्रिंग की भी होगी। तो पूर्णतः प्रत्यास्थ कोई दुनिया में वस्तु है ही नहीं। अब बच्चा इसके बाद में हम लोग बात कर लेते हैं सुघट्य वस्तुएँ, दैट इज मीन्स प्लास्टिक वस्तुएँ। तो प्लास्टिक वस्तुएँ क्या होती हैं या सुघट्य वस्तुएँ क्या होती हैं? तो ऐसी वस्तुएँ जिन पर विरूपक बल लगाने से, या कहो ये ना कह के ये कहो कि विरूपक बल हटा लेने से, सीधे सीधे बोलो, हटाने से क्या होता है, वस्तु अपनी पहले की अवस्था मतलब पूर्व अर्थात प्रारंभिक अवस्था में आने का प्रयास ही नहीं करती, या कहो प्रयत्न ही नहीं करती, या कहो लौट कर आती ही नहीं। इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इसे ही बच्चा हम लोग कहते हैं सुघट्य वस्तुएँ, या फिर क्या बोलते हैं, प्लास्टिक वस्तुएँ कहते हैं। अब तुम सोचते हो कि कैसे, तो यार सीधी सी बात, गीली मट्टी ले लो और गीली मट्टी का हमने कहा कुत्ता बना दो, और ठीक है कुत्ता बना बना के तुमने क्या बल लगा लगा के क्या बनाया, कुत्ता बनाया, और फिर उसको पकड़ के इसे दबा दो, कुत्ते को ऐसे दबा दो। अब दबाने पर क्या होगा, क्या फिर से वो कुत्ता बन जाएगा? अरे नहीं बनेगा। इसका मतलब ये कैसा है, तो ये क्या है, यही है सुघट्य। ठीक है, कैसा है बच्चा, सुघट्य या मोम है। मोम की कोई चीज, मोम पर बल लगा दो। अब क्या मोम, अगर पहले मान लिया मोम की गोली थी और तुमने बल लगा दिया, तो क्या अब गोली बन जाएगी? इस जिंदगी में तो नहीं बनेगी। उसके बाद में अगर हम प्लास्टिक का डिब्बा ले लें, प्लास्टिक का डिब्बा, और प्लास्टिक के डिब्बे के ऊपर फोर्स अप्लाई करें और उसको पकड़ के हमने दबा दिया और फिर उसको छोड़ दो, क्या तुमने कभी भी ऐसा देखा है कि प्लास्टिक का डिब्बा पुनः बिल्कुल वैसे हो जाए? भले कुछ उसमें कुछ ना कुछ चेंजिंग जरूर हो जाएगी। तो ये सब क्या है बच्चा, प्लास्टिक वस्तुएँ, या फिर हम इन्हें लाल लोग हम लोग क्या कहते हैं, सुघट्य वस्तुएँ कहते हैं। अब इसके बाद में अगर हम बात करें दृढ़ वस्तुओं की, तो ये दृढ़ वस्तुएँ क्या होती हैं? तो देखिए बच्चा, इस प्रकार की वस्तुएँ जिन पर अगर हम बाहर से बल यानी कि विरूपक बल लगाएँ तो क्या होता है, इनके कणों में एक दूसरे के सापेक्ष कोई परिवर्तन नहीं होता है, और इनका हम कहेंगे कि जो शेप होता है वो एक निश्चित होता है। क्या बच्चा होता है, इनका आकृति कहो, शेप कहो, ठीक है, क्या होता है, एक निश्चित होती है। और इस पर विरूपक बल लगाने से क्या होता है, इनके हम कहेंगे कि अणुओं में या इनके कणों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इन वस्तुओं को लाल मेरा हम लोग क्या कहते हैं, दृढ़ वस्तुएँ कहते हैं। क्या हम लोग कहते हैं इन्हें, हम इन्हीं को हम लोग कहते हैं दृढ़ वस्तुएँ कहते हैं। और वैसे कि अगर देखा जाए तो दुनिया में ऐसी कोई वस्तु है ये नहीं जो पूर्णतः दृढ़ हो। क्यों नहीं है यार? सीधी सी बात है, थोड़ी देर के सोचो कि हमने एज्यूम किया हमारे पास कोई स्टोन पीस है, मीन्स कंकड़ पत्थर का कोई टुकड़ा है। अब अगर उस टुकड़े के ऊपर आप ये मार्कर ले लिए, सबसे बढ़िया, अगर बच्चा मैं मार्कर के ऊपर बल लगाऊं तो क्या होगा, देखिए इसको दबाने से इसके कणों में कोई भी डिस्प्लेसमेंट मीन्स विस्थापन नहीं हो रहा। बट अब अभी आप क्या करिए, आप जा करके क्रेन ले आइए और क्रेन से इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करिए, भैया ये चूरन बन जाएगा। तो क्या अब दृढ़ वस्तु रही? जी बिल्कुल नहीं रही। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई पूर्णतः दृढ़ वस्तु नहीं, लेकिन कहां लिमिट में रही है। कहां रही है? लिमिट में। यार सीधी सी बात ये बताइए, क्या कोई दुनिया में सीधा व्यक्ति है? नहीं है। क्यों? एक लिमिट तक किसी को आप गालियां देंगे तो वो थोड़ी देर तक सहन करेगा, उसके बाद में तेरी जय हो। इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक चीज लिमिट में होती है। तो ये दृढ़ वस्तु ऐसे कैसे रहेगी? लिमिट में रहेगी। अगर आप लिमिट में फोर्स अप्लाई करेंगे, नहीं तो दुनिया में ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो पूर्ण रूप से दृढ़ हो। तो हमने डेफिनेशंस अपनी लिख रखी हैं, अब आइए डेफिनेशंस को पढ़ करके एक बार बता देते हैं और हम आशा करते हैं कि आपको ये समझ आ गया होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और बिल्कुल ऐसे ही आप नोट कर लीजिएगा। तो बच्चा देखते हैं प्रत्यास्थता क्या होता है। तो हमने जैसा कि लिख रखा है, अभी आपको बताया भी था कि वस्तु का वह गुण, वस्तु का वह गुण जिसके कारण हमने कहा था कौन सा वस्तु पर विरूपक बल हटा लेने से, जो आपने लगाया है तो लगाने से उसकी आकृति में बच्चा क्या हुआ था, परिवर्तन। अब उसे आप जैसे ही हटा लेंगे तो हमने क्या बताया था कि वस्तु अपनी पूर्व अवस्था यानी कि पहले की अवस्था, प्रारंभिक अवस्था में क्या होती है, प्राप्त कर लेती है, या कहो प्रारंभिक अवस्था में लौट आती है, वापस आ जाती है अथवा प्राप्त करने का प्रयत्न करती है। इसी को क्या कहते हैं, प्रत्यास्था। क्या हमने कहा था कि प्रत्यास्था किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वस्तु पर कोई विरूपक बल लगाने से उसकी आकृति स्थिति में परिवर्तन होता है, लेकिन जैसे विरूपक बल हटा लिया जाता है तो अपने पूर्व अवस्था को प्राप्त कर लेती है या प्राप्त करने का प्रयास प्रयत्न करती है। इसे बच्चा क्या कहते हैं, प्रत्यास्था कहते हैं। अब हमने कहा था कि प्रत्यास्था के गुणों के आधार पर वस्तुओं को तीन भागों में वर्गीकृत यानी कि विभाजित किया गया, तोड़ा गया है। नंबर एक कौन सा, प्रत्यास्थ वस्तुएं मींस इलास्टिक बॉडीज। तो इलास्टिक बॉडीज में हमने क्या कहा था कि जैसे विरूपक बल हटा लोगे तो ये अपनी पहले वाली अवस्था को पूर्णतः क्या करेंगी, प्राप्त कर लेंगी। इसीलिए इनको कहते हैं पूर्णतः प्रत्यास्थ वस्तुएं या पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं। और हमने कहा कि बच्चा दुनिया में कोई भी पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तु नहीं है।
लेकिन प्रयोगों के आधार पर क्वार्टज जो है, क्वार्टज को हम लोग पूर्णतः प्रत्यास्थ मानते हैं लगभग। अब जैसे कि लेकिन अन्य एग्जाम्पल देखें, दैनिक जीवन में छोटे-छोटे जब विरूपक बल लगाएंगे तो स्टील की पत्ती है, रबड़ की डोरी है, ठीक है, या फिर रबड़ से बनी और अन्य चीजें या स्प्रिंग आप ले सकते हैं। उसके बाद में सुघट्य या प्लास्टिक वस्तुएं, तो हमने कहा था ऐसी वस्तुएं जिन पर विरूपक बल हटा लोगे, ठीक है, अब वो अपनी पूर्व अवस्था को प्राप्त नहीं करती। जैसे प्लास्टिक का डिब्बा दबाओ और दबा के छोड़ दो तो क्या पहले की अवस्था में आएगा? नहीं आएगा। गीली मिट्टी का कोई चीज बनाओ और फिर उसको दबा दो, या गोल गोल गोली बनाओ गीली मिट्टी की, उसको दबा दो, तो क्या पहले की तरह गोली रहेगी? बिल्कुल नहीं रहेगी। यानी कि अपनी अवस्था को में वापस नहीं आती हैं या लौटने का प्रयास प्रयत्न नहीं करती हैं तथा स्थायी रूप से अपनी विरूपित अवस्था में ही बनी रहती हैं। इसे हम लोग पूर्णतः क्या कहते हैं? सुघट्य वस्तुएं कहते हैं, जैसे मोम या फिर गीली मिट्टी। उसके बाद में बच्चा हमने कहा दृढ़ वस्तुएं यानी कि रिजिड बॉडीज। तो ये रिजिड बॉडीज क्या होती हैं? तो ऐसी वस्तुएं जिनकी अपनी एक निश्चित आकृति एवं आकार होता। तो हमने कहा इसका जो आकार बताया था भी कि क्या होता है, आकृति निश्चित होती है। और हमने यह भी बताया था कि इस पर क्या बाह्य बल लगाने से या विरूपक बल कह दो कि बाह्य बल लगाने से कणों के बीच क्या होता है, इनके कोई परिवर्तन नहीं होता, यानी कि कणों के बीच के सापेक्ष दूरियों में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसे बच्चा हम लोग क्या कहते हैं, दृढ़ वस्तुएं कहते हैं। हमने कहा दुनिया में कोई भी वस्तु ऐसी नहीं है जो क्या हो, पूर्णतः दृढ़ हो। तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।